गुड मॉर्निंग स्टूडेंट देखिए, इससे पहले हमने करी वाला चैप्टर टू कंप्लीट किया था। आज हम उसके क्वेश्चन आंसर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप क्वेश्चन आंसर को साथ साथ रीड कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या है? The enclosure in which Kari lived has thatched roof roof that lay on thick tree stump. Examine the illustration of Kari pavilions on page number thirteen and say why it was built the way. तो आपको क्या करना है, जो ऐसा, ऐसी जगह जहाँ करी रहता था, जिसके ऊपर क्या थी, छप्परदार छत थी, उसके अंदर जो ट्री था, उसके जो स्टम्प थे, ठूठ थे, वो क्यों लगाए गए थे? एक इलस्ट्रेशन बताया आपके कवि के पवेलियन में पेज नंबर थर्टीन पर। ऐसा क्यों बनाया गया था, ये आपको बताना है। यानी कि जो करी था, जिस पवेलियन में रहता था, वहाँ ट्री के स्टम्प गाड़े हुए थे, वो क्यों लगाए हुए थे, उनके बारे में राइटर ने पूछा है। The thatched roof of the pavilion in which Kari lived, एक थैच्ड रूफ जो छप्परदार छत थी जिसमें पवेलियन की जिसमें करी रहता था, rested on thick tree stump, जो किसके ऊपर, ट्री के मोटे मोटे स्टम्प के ऊपर लगाई हुई थी। So that the roof would not fall, ताकि छत ना गिरे। व्हेन जब Kari bumped against the poles as he moved around, तब करी क्या करे, मूव करे उसके चारों ओर, तो क्या है, छत गिरे नहीं, इसलिए क्या किया, किया गया था, जो ट्री के थिक स्टम्प लगाए गए थे। आगे क्वेश्चन टू देखिए, did Kari enjoy his morning bath in the river, क्या करी अपनी मॉर्निंग बाथ को एंजॉय करता था रिवर के अंदर? Give a reason for your answer, अपने आंसर के लिए एक रीजन बताइए। तो देखिए, yes Kari enjoy his morning bath in the river, हाँ करी अपनी मॉर्निंग बाथ को एंजॉय करता था नदी के ऊपर। As he lay down on the sand bank, जब वह मिट्टी के किनारे लेट जाता था, एंड लेट हिज फ्रेंड, और उसका फ्रेंड रब हिज बैक, उसकी बैक को रब करता था, and also laid in the river water for a long time, वह लंबे समय तक पानी के अंदर ही रहता था, लेटा रहता था। ही स्क्वील्ड विद प्लेजर, वह चिंगाड़ता था खुशी के मारे, when water rub down his back, जब उसकी पीठ पर पानी को रगड़ा जाता था। Finding good twigs for Kari took a long time, why, Kari के लिए अच्छी टहनियाँ ढूँढने में टाइम क्यों लगता था? तो देखिए, finding good twig for Kari took a long time, Kari के लिए टहनियाँ ढूँढने में, अच्छी टहनियाँ ढूँढने में बहुत टाइम लगता था, क्योंकि हिज फ्रेंड, उसका जो दोस्त है, हैज़ टू क्लाइंब, उसे चढ़ना पड़ता था, ऑल काइंड ऑफ ट्री, सभी प्रकार के पेड़ों पर, टू गेट, प्राप्त करने के लिए, द मोस्ट डेलिकेट, कोमल एंड टेंडर ट्विग, टेंडर टहनियों को लेने के लिए। Also if a twig is mutilated, An elephant will not touch it. यदि वो बेआकार की होती थी, अजीब ढंग से काटी गई होती थी, तो जो एलिफेंट था उसे क्या नहीं करता था, टच नहीं करता था, छूता नहीं था। So one had to have a very sharp hatchet इसलिए उसके लिए क्या लेनी पड़ती थी उसे? एक पैनी कुल्हाड़ी रखनी पड़ती थी टू कट डाउन काटने के लिए द ट्विग टहनियों को which took half an hour to sharpen जिसको आधा घंटा लगता था तीखा करने के लिए, पैना करने के लिए। Is what not ये एन ईजी जॉब और ये कोई आसान काम नहीं था। आशा करती हूँ यहाँ तक आपको तीनों के तीनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए question number four. Why did Kari push his friend into the stream? Kari ने अपने दोस्त को नदी में क्यों धक्का दिया था? तो टू सेव अ ड्राउनिंग जो डूब रहा था बॉय लड़का, करी पुश्ड करी ने धक्का दिया his friend अपने दोस्त को इनटू द स्ट्रीम स्ट्रीम धारा के अंदर बिकॉज़ क्योंकि he himself could not pull out क्योंकि वह उसे नहीं खींच पा रहा था अपने आप द बॉय लड़के को फ्रॉम द रिवर बेड नदी के किनारे। उसने वह लड़का जो नदी में डूब रहा था उसको बचाने के लिए करी ने किसको धक्का दिया? अपने फ्रेंड को धक्का दिया, क्योंकि करी खुद उस लड़के को बचा नहीं पा रहा था, खींच नहीं पा रहा था नदी के किनारे। Kari was like a baby what are the main points of comparison. Kari एक बच्चे के समान है, ऐसे कौन कौन से पॉइंट है जिससे पता लगता है या फिर कंपेयर कर सकते हैं हम, कौन कौन से बिंदु हैं वो। देखिए the author compares Kari with a baby. Author ने जो राइटर है, इसका जो लेखक है इस चैप्टर का, उसने करी को बेबी के जैसे बताया है, क्योंकि ही को his call was more like, उसकी जो आवाज़ थी वो किसके जैसे थी? लाइक दैट आ बेबी, बच्चे के जैसे, देन एन एलिफेंट, एलिफेंट के। ही हैड टू बी, ना कि एलिफेंट के। He had to be train to be good like a baby, उसे ट्रेन, उसे प्रशिक्षित करना पड़ता है, जैसे बच्चों को सिखाते हैं उसी तरीके से उसको भी सिखाना पड़ता है। If he was not told, यदि उसे नहीं बताया जाए, व्हेन ही वाज नोटी, कि उसने शरारत की है, he was up to more mischief than ever, तो वह पहले की बजाय और भी ज़्यादा शरारत करने लगता था। He understood words like children do, और उसे बच्चों की तरह ही शब्दों को सिखाना पड़ता था। And he had to be taught to sit down, और उसे सिखाया जाता था बैठने के लिए, वॉक चलने के लिए, व्हेन टू वॉक फास्ट, कब उसे तेज चलना है, एंड व्हेन स्लो, और कब उसे धीरे चलना है, जस्ट लाइक अ चाइल्ड, बच्चे की तरह। नेक्स्ट देखिए question six, Kari help himself to all the bananas in the house without any noticing to. How did he do it? Kari बिना मदद के सारे बनाना थे जो घर से ले जाता था, विदाउट एनी नोटिसिंग, किसी को भी पता लगे बिना। How did he do it, वह ऐसा कैसे करता था कि करी सारे बनाना उठा के ले जाता था घर से और किसी को पता भी नहीं चलता था वह ऐसा कैसे करता था। तो देखिए Kari use to steal the bananas using his trunk. Kari banana को या फिर केलों को अपनी सूंड की मदद से चुराता था, फ्रॉम द टेबल, मेज के ऊपर से, इन द डाइनिंग रूम, खाने के कमरे से। He use to put his trunk, वह क्या करता था, अपनी ट्रंक को, अपनी सूंड को ले जाता था, थ्रो द विंडो, खिड़की के द्वारा इन द डाइनिंग रूम खाने वाले कमरे में एंड डिसअपेयर और गायब कर देता था। डिसअपेयर गायब हो जाता था विद द बनाना केलों के साथ में without attracting any one's attention बिना कि, किसी व्यक्ति को पता लगे। क्वेश्चन सेवन देखिए। Kari learn the commands to sit and to walk what were the instruction for each command Kari ने क्या किया था? बैठना और सीख चलने के लिए कमांड सीख ली थी आदेशों को सीख लिया था। वो कौन कौन सी इंस्ट्रक्शन थी जो कमांड देने के लिए काम में ली जाती थी? देखिए when his friend pulled his ear जब उसका दोस्त उसके कान को खींचता था एंड से और कहता था, धत, करी सेट डाउन करी बैठ जाता था and when he pulled his और जब उसकी खींचा जाता था his trunk उसकी सोन को फॉरवर्ड आगे की तरफ़ एंड से और कहा जाता था, माली तो करी वोक then करी वोक और करी क्या करने लगता था, चलने लगता था। यानी कि जब उसके मित्र के द्वारा कहा जाता था, कान को खींचकर दत्त तो वह क्या करता था, बैठ जाता था और जब उसको ट्रंक को खींचा जाता था आगे की ओर और कहा जाता था माली तो वह क्या करने लगता था, चलने लगता था। What is the master call master call क्या है? Why it is the most important signal for an elephant to learn master call क्या होता है? मालिक की पुकार क्या होती है? और ये क्या इंपॉर्टेंट सिग्नल देते हैं एलिफेंट को सीखने में? The master call is a strange hissing howling sound master की जो कॉल है, अजीब सी फुसफुसाहट है, पुकार है। हाउलिंग साउंड तेज आवाज़ है एज if snake जैसे कि एक सांप and a tiger were fighting each other जैसे कि एक सांप और टाइगर आपस में झगड़ा कर रहे हो। It is the most important signal ये सबसे महत्वपूर्ण संकेत है फॉर एन एलिफेंट एलिफेंट के लिए बिकॉज़ क्योंकि whenever master is in trouble जब मास्टर ट्रबल में होते हैं, कोई मुसीबत में होते हैं वन मास्टर कॉल तो एक मास्टर की, मालिक की आवाज़ will bring the elephant near him तो वो हाथी को उसके पास में ले आती है। यानी कि जब मालिक मुसीबत में होता है और वो एक आवाज़ लगाता है तो एलिफेंट उसकी मदद के लिए क्या है, दौड़ा चला आता है। तो मास्टर जो कॉल है वो इसलिए इम्पोर्टेंट है। तो ये आपके चैप्टर टू के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होते हैं। आपको आपकी नोटबुक में नोट डाउन करने हैं और लर्न करने हैं। नेक्स्ट चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में रीड करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.